साइंस के 20 वीवीआई प्रश्न को डिस्कस करने वाला हूं। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न इसमें क्या बोल रहा है, निम्नलिखित में किस धातु पर वायु का प्रभाव नहीं पड़ता है? कौन सा धातु है जिस पर वायु का कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता है? तो हमेशा के लिए याद रखना है सोना और चांदी। सोना और चांदी को नोबेल तत्व भी कहा जाता है क्योंकि ये हवा में और पानी में रिएक्शन नहीं करता है और इसीलिए मैक्सिमम आभूषण जेवर सोना और चांदी से बनाया जाता है क्योंकि हवा में या पानी में रिएक्शन नहीं करता है, यानी कि हवा से या पानी से कोई प्रभाव नहीं पड़ता है सोना और चांदी को। तो देख लीजिए इसमें से सोना या चांदी होना चाहिए, तो ए ऑप्शन सही है। इसमें गोल्ड लिखा हुआ है यानी कि सोना। तो इसमें क्या बोला था, निम्नलिखित में किस धातु पर वायु का प्रभाव नहीं पड़ता है? तो सोना यानी कि गोल्ड, ए ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न दूसरा नंबर में क्या बोल रहा है, सोडियम को आमतौर पर निम्नलिखित में से किस पदार्थ पर रखा जाता है? किस पदार्थ में रखा जाता है? तो सभी लोग जानते हैं, अगर नहीं जानते हैं तो हमेशा के लिए याद रखना है केरोसिन तेल में रखा जाता है सोडियम को, यानी कि मिट्टी के तेल में रखा जाता है। और इस तरह का प्रश्न एग्जाम में आ सकता है और आज का जितना भी प्रश्न है मैक्सिमम एग्जाम में आने वाला प्रश्न है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, केरोसिन में, सोडियम को केरोसिन में रखा जाता है। अगला प्रश्न तीसरा नंबर, इसमें क्या बोल रहा है, लोहा किससे निकाला जाता है? तो लोहा हेमेटाइट, मैग्नेटाइट, सिडेराइट से निकाला जाता है। तो देख लीजिए इसमें क्या लिखा हुआ है, हेमेटाइट, तो लोहा हेमेटाइट से निकाला जाता है। इसके बाद एल्यूमिनियम का अयस्क है, एल्यूमिनियम किससे निकाला जाता है? तो एल्यूमिनियम बॉक्साइट से निकाला जाता है। तो बॉक्साइट देख लीजिए कहां पर है, का ऑप्शन सही है। निम्नलिखित में कौन सी धातु साधारण ताप पर द्रव रूप में पाई जाती है? अब यहां पर आपको समझना है, साधारण रूप से द्रव रूप में पाया जाता है तो पारा, हमेशा के लिए याद रखना है पारा कहने का मतलब है कि कौन सा धातु है जो द्रव अवस्था में पाया जाता है, तो पारा हमेशा के लिए याद रखना है। लेकिन एक और धातु है जो रूम टेम्परेचर पर द्रव अवस्था में होता है, वो है गैलियम, याद रखिएगा। और जनरली आपसे पूछा जाएगा कि कौन ऐसा धातु तत्व है जो द्रव अवस्था में है, तो पारा याद रखिएगा। और पारा, अगर पारा ऑप्शन में नहीं है तो लिखा हुआ रहेगा कि कौन सा धातु तत्व है जो रूम टेम्परेचर में, रूम तापमान में द्रव अवस्था में पाया जाता है, तो वहां पर गैलियम दिया हुआ रहेगा अगर पारा नहीं रहेगा तो। लेकिन मैक्सिमम आपसे पूछा जाएगा कि कौन सा धातु तत्व है जो द्रव अवस्था में है, तो पारा। तो इसका सही जवाब क्या है, पारा। पारा को मरकरी कहते हैं।
अगला प्रश्न छह नंबर, इसमें क्या बोल रहा है, विनेगर किससे बना होता है? विनेगर, विनेगर अब यहाँ पर आपको समझना है, इंग्लिश में लिखा हुआ है विनेगर। तो विनेगर क्या होता है, आप देखे होंगे कभी मार्केट से अचार लिए होंगे या फिर आंवला का मुरब्बा लिए होंगे, उसमें जो लिक्विड रहता है, सॉल्यूशन रहता है, वो विनेगर ही होता है। तो विनेगर क्या चीज़ से बना हुआ होता है? तो एसिटिक अम्ल से, एसिटिक एसिड से बना हुआ रहता है। हमेशा के लिए याद रख लीजिए, और इस तरह का प्रश्न अगर आप अभी पढ़ेंगे तो कंपटीशन में भी काम आएगा। विनेगर किससे बना होता है? एसिटिक एसिड का ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न सात नंबर, सिरके का रासायनिक नाम क्या है? जो विनेगर मैंने इससे पहले बताया, विनेगर को हिंदी में सिरका कहते हैं। तो अब यहाँ पर क्या बोल रहा है, जैसे विनेगर किससे बना हुआ होता है? एसिटिक एसिड से, और विनेगर का ही हिंदी नाम है सिरका, तो एसिटिक एसिड ही होगा। तो देख लीजिए कहां पर है, सिरके का रासायनिक नाम क्या है? एसिटिक एसिड है। अगला प्रश्न आठ नंबर, सिरका में कौन सा अम्ल पाया जाता है? देखिए वही प्रश्न है, तीन प्रश्न है लेकिन अलग-अलग तरीके से लिखा हुआ है, तो इस तरीके से आपको डाउट को क्लियर करके पढ़ना है। तो इसमें क्या बोला है, सिरका यानी कि विनेगर। तो सिरका में कौन सा अम्ल पाया जाता है? सिरका में एसिटिक एसिड, क्योंकि सिरका जो बना हुआ है, विनेगर जो बना हुआ है, एसिटिक एसिड से बना हुआ है, यानी कि एसिटिक अम्ल से बना हुआ है। तो क्या बोला है, सिरका में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो एसिटिक अम्ल पाया जाता है, का ऑप्शन सही है। तो इस तरीके से टिक लगाने के लिए तो आता ही है। अगला प्रश्न नौ नंबर, इसमें क्या बोल रहा है, निम्नलिखित में से किसको मार्श गैस कहते हैं? अब यहां पर ध्यान दीजिएगा, ये तो सबसे वीवीआई प्रश्न है मार्श गैस। तो याद रखिएगा मीथेन आपने पढ़ा होगा, मीथेन का फॉर्मूला क्या होता है, सी एच फोर होता है। ये क्या है, मीथेन है, और मीथेन को ही मार्श गैस कहा जाता है। इस पर भी तीन प्रश्न कम से कम होगा, तो बिल्कुल क्लियर है, ख ऑप्शन सही है, सी एच फोर। मीथेन के रूप में जाना जाता है, मीथेन के रूप में जाना जाता है, कौन जाना जाता है, यानी कि मार्श गैस। मीथेन को मार्श गैस कहते हैं। हमेशा के लिए दिमाग में बैठा लीजिए, अभी से लेकर कंपटीशन के एग्जाम तक ये जरूरी पड़ेगा। तो देख लीजिए मार्श गैस, ग ऑप्शन सही है। एक प्रश्न और होगा, देखिए इसमें क्या बोला है, मार्श गैस के प्रमुख घटक क्या है, यानी कि मार्श गैस है उसमें प्रमुख घटक क्या है, तो मेन रूप से उसमें क्या है, यानी कि मार्श गैस है। मार्श गैस को ही तो, अ, मीथेन कहते हैं, यानी कि मीथेन को मार्श गैस कहते हैं। तो इसमें क्या बोला है, मार्श गैस के प्रमुख घटक क्या है, यानी कि मीथेन। तो देख लीजिए मीथेन कहां पर है, क ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न, अब यहां पर समझिए इसमें क्या बोला है। अब आपको फॉर्मूला भी याद रखना है, जितना भी आपको पढ़ना है। जैसे यहाँ पर क्या बोल रहा है, साधारण नमक का सूत्र क्या है। जैसे आप जानते हैं पानी का सूत्र क्या है, एच टू ओ है। तो उसी तरीके से साधारण नमक का क्या होगा, एन ए सी एल होता है, सोडियम क्लोराइड होता है। देखिए एन ए सी एल याद रखिए हमेशा के लिए। तो इस तरह का प्रश्न एग्जाम में आ सकता है। अगला प्रश्न तेरह नंबर, इसमें क्या बोल रहा है, किसी विलयन का पीएच मान पाँच है वह क्या होगा। जैसे पीएच मान अगर पाँच है तो वो क्या होगा, क्षार होगा या अम्ल होगा या उदासीन होगा, यही तीन ठो होता है। तो एक बार समझिएगा, अगर किसी विलयन का पीएच मान सात है तो वो वाटर होगा, यानी कि पानी होगा। पानी का पीएच मान सात होता है और पानी क्या होता है, उदासीन होता है, न अम्ल होता है न क्षार होता है। क्या होता है, उदासीन। पानी क्या है, उदासीन है। अगर पीएच मान सात से बड़ा होगा, सात होगा, सात से बड़ा मतलब कि आठ होगा, नौ होगा, दस होगा या ग्यारह होगा, तो ये सब क्या होगा, अगर सात से ज़्यादा है पीएच मान सात से ज़्यादा है तो क्षार होगा। अगर सात से कम है, जैसे छः है या पाँच है या चार है या तीन है, तो ये सब क्या होगा, ये सब अम्ल होगा। सात से कम है पीएच मान तो अम्ल होगा और सात से ज़्यादा है तो क्षार होगा। तो इसमें क्या बोला है, पाँच ना, पीएच मान पाँच है यानी कि सात से कम है, तो सात से कम है तो क्या होगा, अम्ल होगा। देख लीजिए अम्ल यानी कि बी ऑप्शन सही है। एक बार डाउट को क्लियर करते हुए पढ़िए, फिर कभी कोई दिक्कत नहीं होगा। इसमें क्या बोला है, उदासीन विलयन का पीएच मान होता है। उदासीन यानी कि ऐसा विलयन जो क्षार या अम्ल नहीं है उसको उदासीन बोलते हैं। तो उदासीन के लिए पीएच मान कितना होता है, सात होता है। तो क्या बोला था इसमें, उदासीन विलयन का पीएच मान होता है यानी कि सात होता है। तो देख लीजिए सात कहां पर है, बी ऑप्शन सही है। तो अम्ल कब होगा, जब पीएच मान सात से कम रहेगा तो अम्ल होगा और सात से ज्यादा रहेगा तो क्षार होगा, यानी कि इंग्लिश में बेस कहते हैं। और अगर पीएच मान सात आया या सात दिया हुआ है तो क्या होगा, उदासीन होगा। और आपसे पूछा जा सकता है पानी का पीएच मान कितना होता है, तो शुद्ध पानी का पीएच मान सात होता है क्योंकि पानी उदासीन होता है। एक बार अच्छा से पढ़िए सीखिए, फिर कभी कोई दिक्कत नहीं होगा। तो इसमें क्या बोला है, अष्टक नियम के प्रतिपादक थे। अगर आपने पढ़ा होगा पीरियोडिक टेबल तत्व का क्लासिफिकेशन, तो उसमें आपको इस तरह का प्रश्न देखने को मिला होगा। अष्टक नियम को किसने दिया, किसने बनाया, यही आपसे पूछा जा रहा है। तो अष्टक नियम की बात करें तो हमेशा के लिए आप याद रखिएगा न्यूलैंड।
न्यूलैंड्स, अष्टक नियम न्यूलैंड्स, तो कहां पर है? डी ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न सोलह नंबर, इसमें क्या बोल रहा है? तिर्यक नियम, त्रिक नियम या त्रियक नियम आप पढ़े होंगे पीरियोडिक टेबल में, टेन क्लास में तो है, पढ़ना भी है। तो यहाँ पर देखिए तिर्यक नियम के प्रतिपादक थे, तो कौन थे? यानी कि डोबरेनर, डोबेरेनर लिखा हुआ रहता है या डोबरेनर लिखा हुआ रहता है। तो त्रिक नियम को किसने प्रतिपादित किया, किसने बनाया, किसने दिया, किसने जन्म दिया? तो डोबरेनर, सही है, सी ऑप्शन। अगला प्रश्न सत्रह नंबर, इसमें क्या बोल रहा है? एक बिलियन नीले लिटमस को लाल करता है तो विलयन का पीएच मान होगा। अब यहां पर समझिए, लिटमस पेपर की बात कर रहा है, तो एक चीज याद रखिएगा, रेड ब्लू बेस, ये ट्रिक को याद रखिएगा। बेस का मतलब होता है क्षार, याद रखिएगा क्षार, जैसे अम्ल और क्षार पढ़ते हैं तो अम्ल को एसिड कहा जाता है और क्षार को बेस कहा जाता है इंग्लिश में। जैसे अम्ल हिंदी और इंग्लिश में एसिड और क्षार को इंग्लिश में बेस कहते हैं। तो यहाँ पर यह क्या है? लिटमस पेपर है। अगर लाल लिटमस पेपर ब्लू हो जाता है तो क्या होगा? बेस होगा। यानी कि एक बार फिर से समझिए, अगर लाल पत्र को यानी कि लाल लिटमस पेपर ब्लू हो जाता है तो क्या होगा? बेस होगा। ये क्लियर हो चुका है। तो ये कंफ्यूजन को दूर करने के लिए याद रखिएगा, रेड ब्लू बेस, यानी कि रेड से ब्लू हो रहा है तो क्या होगा? बेस होगा। लेकिन अब इसी के उल्टा अगर ब्लू से रेड हो रहा है तो क्या होगा? एसिड होगा, एसिड होगा, याद रख लीजिएगा, एसिड होगा। तो ये जो ट्रिक है रेड ब्लू बेस, इसको याद रख लेंगे तो ये आपको पकड़ में आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए बी आर ए, तो ब्लू से रेड हो रहा है, यानी कि लिटमस पेपर ब्लू है, ब्लू से रेड हो गया, तो कौन सा होगा? यानी कि क्षार होगा कि अम्ल होगा? तो एसिड होगा, अम्ल होगा। तो ये क्लियर करते चलना है और इस तरीके से पढ़ेंगे तो आगे चलकर भी जब आप कंपटीशन का तैयारी करेंगे ना, तो इसी तरह का भी प्रश्न कंपटीशन में आता है। जो नौकरी के लिए आप कंपटीशन देते हैं तो उसमें इसी तरह का प्रश्न आएगा। इसीलिए मैं कहूँगा, कहूँगा कि अभी से ही इस तरह से पढ़ाई करेंगे तो आगे चलकर कोई दिक्कत नहीं होगा। अगला प्रश्न 18 नंबर में, अब ये जो प्रश्न है ये तो प्रश्न 100% आने का चांस है। इसमें क्या बोला है? विद्युत का सबसे अच्छा चालक है। विद्युत का सबसे अच्छा चालक कहने का मतलब है, मान लेते हैं कि ये कोई मेटल है, तो सबसे अच्छा विद्युत किसमें जाएगा? विद्युत यानी कि करंट सबसे अच्छा किसमें जाएगा? जैसे ये लकड़ी रहेगा और इधर में करंट देंगे तो इसमें पार तो नहीं होगा ना, तो बोल रहा है तो विद्युत का सबसे अच्छा चालक होता है चांदी, हमेशा याद रखिएगा चांदी। तो कहां पर है चांदी? सी ऑप्शन सही है। और चांदी को सिल्वर भी कहा जाता है, सिल्वर यानी कि चांदी, याद रखिएगा चांदी।
को चांदी तो जानते ही हैं, लेकिन सिल्वर भी उसका नाम याद रखिए। अगला प्रश्न 19 नंबर में, ये जो प्रश्न है ये भी प्रश्न एग्जाम में 100% आ सकता है। द्रव धातु तत्व कौन सा है? इससे पहले भी मैंने डिस्कस किया था। द्रव धातु तत्व यानी कि कौन सा तत्व है, कौन सा धातु तत्व है जो द्रव अवस्था में पाया जाता है, तो हमेशा के लिए याद रखिए पारा यानी कि मरकरी। लेकिन एक और है जो कि रूम टेम्परेचर पर द्रव अवस्था में पाया जाता है, वो है गैलियम। अगर यहाँ पर पारा, ये प्रश्न का आंसर तो पारा है, द्रव धातु तत्व कौन सा है? पारा है। अगर पारा नहीं लिखा हुआ रहता इसमें तब समझिएगा, अगर पारा नहीं दिया हुआ रहता और इसमें बोला होता है कि कौन सा धातु तत्व है जो रूम टेम्परेचर में यानी कि कमरा के तापमान में द्रव अवस्था में पाया जाता है, तो वो है गैलियम। क्लियर हो रहा है। अब चलते हैं अगला प्रश्न है, ये तो धातु तत्व। अब यहाँ पर फिर से मैं एक बार रिपीट कर रहा हूं, आपसे पूछा जाएगा कौन सा धातु तत्व द्रव अवस्था में पाया जाता है, और एक प्रश्न होगा कौन सा अधातु तत्व द्रव अवस्था में पाया जाता है, तो ये भी प्रश्न आगे है। तो इसका तो क्लियर है, द्रव धातु तत्व पारा। अगला प्रश्न 20 नंबर, द्रव अधातु। अब यहां पर धातु की बात नहीं बोल रहा है, यहां पर अधातु की बात बोल रहा है। द्रव अधातु तत्व कौन सा है, तो इसका कौन सा होगा, यानी कि ब्रोमीन। अधातु में बोला तो क्या होगा, ब्रोमीन। अगर धातु में बोला तो क्या होगा, पारा। इस तरीके से आपको याद करना है और एक बार अच्छा से स्टडी करना है। अगर एक बार अच्छा से पढ़ेंगे तो फिर कभी कोई दिक्कत नहीं होगा। बेस को बनाइए, जब बेस अच्छा बन जाएगा ना तो पढ़ने में मजा लगेगा और आगे चलकर भी आप कंपटीशन का तैयारी करेंगे, नौकरी के लिए तैयारी करेंगे, तो इसी तरह का भी प्रश्न उसमें भी आता है। तो आज के लिए इतना ही। अगर कहीं पर डाउट हो तो कंफ्यूजन, डाउट हो, कंफ्यूजन हो तो कमेंट में लिख के बताइएगा, मैं फिर से समझाने का प्रयास करूंगा। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।